नमस्कार प्यारे बच्चों तो आइए शुरू करते हैं कक्षा 6 का गणित का उड़ान का लेसन नंबर
फाइव।
नमस्कार प्यारे बच्चों तो आइए शुरू करते हैं आज कक्षा 6 का उड़ान का गणित का लेसन नंबर 6। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है राजा की लकीर। तो यहाँ पर लिखा हुआ है एक बार राजा अपने एक, एक बार एक राजा अपने दरबारियों के साथ नदी के किनारे टहल रहा था। अचानक राजा ने एक छड़ी से रेत पर एक लकीर खींच दी और कहा, बिना इसको छुए जो इस छ, इस इसे छोटी कर देगा उसे उचित इनाम दिया जाएगा। तो प्यारे बच्चों, आप राजा से इनाम पाने के लिए क्या प्रयास करेंगे? तो हम जानते हैं कि मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक, मैं राजा हूँ और मैंने एक यहाँ पर लकीर लगा दी है। तो अब इस लकीर को आपने छोटा करना है। तो आप मुझसे इनाम प्राप्त करने के लिए प्यारे बच्चों क्या करोगे? तो आप माइंड लगाइए, तब तक मैं आपको बताता हूँ। आपसे एक रिक्वेस्ट है, तब तक आप माइंड लगाइए। इस वीडियो को आपने लाइक करना है, शेयर करना है और अपने दोस्तों मित्रों में जो नए हैं उनको सब्सक्राइब करने के लिए भी कहना है और जो जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उन्होंने सब्सक्राइब भी करना है। तो आइए प्यारे बच्चों, हम क्या करेंगे, इस लकीर को बिना मिटे, इसको रबड़ से इरेजर से छोटा नहीं करना है। तो इसको हम एक इसके तो इसको बिना छुए हम इसको कैसे छोटा करेंगे? तो मैं यहाँ पर एक और लकीर लगा देता हूँ। देखिए, ये देखिए, ये लकीर, अब आप बताइए भी कौन सी लकीर छोटी है और कौन सी बड़ी है। तो आप कहेंगे कि ये वाली जो लकीर है ये छोटी है। तो इस तरह बिना छुए इस लकीर को हमने एक बड़ी लकीर लगाकर छोटी कर दिया है। कहाँ से खरीदें? आपका नया सत्र प्रारंभ हुआ, आपको गृह कार्य करने के लिए पेन की आवश्यकता पड़ी। आपने बाजार जाकर दो दुकानों पर कुछ इस प्रकार का बोर्ड लगा देखा। तो दुकान नंबर जो एक है प्यारे बच्चों, उस पर लिखा था 12 पेन 24 रुपये में, और दूसरी जो मैंने इसको दुकान नंबर 2 लिख दिया है, इस पर 18 पेन 45 रुपये में मिल रहे थे। तो अब प्यारे बच्चों, आप कैसे पता लगाओगे कि कौन सा पेन, कौन सी दुकान से हमने पेन खरीदने हैं, कौन से पेन सस्ते मिल रहे हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पर लिख लेंगे 12 पेन जो हैं 24 रुपये के मिल रहे हैं। तो हम एक पेन का बच्चों मूल्य निकाल देंगे, 24 को हम 12 से डिवाइड कर देंगे तो यह एक पेन का मूल्य हमारे पास दो रुपये आ गया, यानी एक नंबर दुकान है जो उसका एक पेन जो है दो रुपये का है। अब हम जो दूसरी दुकान है उसके अठारह पेन जो हैं हमें पैंतालीस रुपये में मिल रहे हैं। तो एक पेन के लिए हम पैंतालीस को अठारह से डिवाइड करेंगे, यानी पैंतालीस बटा अठारह लिख के अब इसको काटेंगे नौ के टेबल पर तो नौ पाँचा पैंतालीस आ जाएगा, पाँच आ जाएगा और नीचे नौ दूनी अठारह आ जाएगा। तो ये पाँच बटा दो आ गया। इसको हमने डिवाइड करके दशमलव में पैसे निकाल लेने हैं। तो जैसे यहाँ पर मैंने ये डिवाइड किया है दो के साथ पाँच, दो दूनी चार और एक बच गया और ऊपर डेसिमल लगा के जीरो लगा ली और पाँच दूनी दस, तो ये दो दशमलव पाँच आ गया, इसके साथ एक जीरो और लगा दी तो यह दो रुपये पचास पैसे बन गया। अब दूसरी ओर देखें तो पहली दुकान का एक पेन दो रुपये का मिल रहा है और इस दुकान का दो रुपये पचास पैसे का, यानी पचास रुपये ज़्यादा मिल रहा है। तो हम दुकान नंबर एक जिससे सस्ता पेन मिल रहा है तो हम दुकान नंबर एक से पेन खरीदेंगे, क्योंकि यह दुकान दो से पचास पैसे, यहाँ दो लिख लीजिए बीच में, दो से पचास पैसे सस्ता हमें मिल रहा।
चाय और वाय। राम चाय वाला की चाय इतनी बढ़िया होती है कि एक बार जिसको स्वाद लग जाए तो रहा ना पाए। राम कम ज़्यादा जितने मर्ज़ी ग्राहकों के लिए चाय बनाए, हर बार चाय का स्वाद वही का वही रहता है, उसमें ज़रा सा भी अंतर नहीं होता। आइए राम के चाय बनाने के मिश्रण को देखते हैं।
तो इस स्टेटमेंट में हमें प्यारे बच्चों, उसने जो चाय बनाता है हर बार बढ़िया चाय बनती है, उसके जो मिश्रण है, रेसिपी है, वो बताई गई है। तो पहले मिश्रण में उसने लिखा है कि जब वह चार कप चाय बनाता है तो उसमें तीन चम्मच चीनी और दो चम्मच चाय पत्ती डालता है। अब चार से ये आठ डबल हो गया, दूसरे मिश्रण में आठ कप हो गए, तो ये चीनी है तीन चम्मच वाली यहाँ पर छः चम्मच हो जाएगी और दो चम्मच, दो का डबल दो दूनी चार चम्मच यहाँ पर जो है चाय पत्ती हो जाएगी। तो इस तरह कप डबल होने पर ये मटीरियल जो इसने मिश्रण है वो भी डबल हो जाएगा। कौन सी चाय के कप ज़्यादा मीठे होंगे, पहले मिश्रण वाले या दूसरे मिश्रण वाले? तो प्यारे बच्चों, जो मिश्रण पहले और दूसरा है हमसे ये पूछा है, जिसमें पहले में चार कप हैं और दूसरे में हमें जो है आठ कप हैं, तो कौन सा मिश्रण? तो जैसे कि चाय के कप जो हैं वो दुगने हो गए हैं तो उसमें मटीरियल भी प्यारे बच्चों दुगना हो गया है। तो इसमें जो मीठा है, यहाँ चार कप थे तो मटीरियल कम आधा था और यहाँ डबल हो गया आठ कप में, तो जो मटीरियल है कप के साथ डबल हो गया है तो मीठे में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो हम लिख देंगे दोनों में मीठा एक जैसा ही होगा, क्योंकि दूसरे में चीनी के चम्मच दुगने होने पर कप भी दुगने हो गए हैं। कौन सी चाय सबसे मीठी चाय? तो इसमें ये लिखा हुआ है, तीन मशहूर कंटीन वाले चाय निम्न प्रकार से बनाते हैं। कमल की चाय दो कप बनाने में वो एक चम्मच चीनी का डालता है। यहाँ पर शाम तीन कप चाय बनाने में दो चम्मच चीनी के डालता है और जो राम है वो चार कप चाय की बनाने के लिए तीन चम्मच चीनी के डालता है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखें तो दो कप में एक चम्मच डाला, यानी एक कप में आधा चम्मच आया। तो आधे को हम अगर डिवाइड करें इस तरह से, एक को अगर हम दो से डिवाइड करें तो ये पहले जो है यहाँ पर हम जीरो लगा के डेसिमल लगाएंगे, जीरो लगाएंगे यहाँ पर, तो ये पाँच पर जाएगा, पाँच दूनी दस। तो यह हमारा जीरो दशमलव पाँच आ गया है। इसके साथ मैंने जीरो लगा दी है बाकी दशमलवों को बराबर करने के लिए। अब दूसरे में देखें तो ये जो है दो चम्मच हैं जो वो तीन कप में डाल रहा है, तो दो जो चम्मच हैं वो उसने कितने कप में डाले, तीन में। तो एक कप में कितना आ गया, दो बटा तीन आ गया। अब दो बटा तीन को हम फिर से अगर दो को डिवाइड करें तीन पर, तो ये पहले यहाँ पर दशमलव लगाकर हमें जीरो लगानी पड़ेगी, यहाँ भी हम दशमलव लगा लेंगे तो छः तीन अठारह आ जाएगा, तो दो शेष रह जाएगा। तो फिर यहाँ पर जीरो लगाएंगे हम यहाँ से, तो फिर फिर ये छः पर जाएगा, तो यह जीरो दशमलव छः छः आ जाएगा। इस तरह जो दूसरे शाम की चाय है उसमें चीनी जीरो दशमलव छः छः चम्मच गई और पहले में जीरो दशमलव पाँच यानी आधा चम्मच गई। अब जो तीसरा है उसके लिए हम क्या करेंगे, उसमें अगर देखें हम तो यहाँ पर चार कप में तीन चम्मच चीनी है, तो यानी एक कप में जो चीनी है वो तीन बटा चार हो जाएगी, यानी जो चार कप हैं उनमें तीन बटा चार यानी तीन चौथाई चीनी आएगी। तो इसको अगर हम डिवाइड करके दशमलव में निकालेंगे तो ये जीरो पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा। तो इनमें प्यारे बच्चों अगर हम देखें तो ये जो पॉइंट जीरो पॉइंट पाँच जीरो है ये सबसे कम है, तो हम कह सकते हैं कि कमल की चाय सबसे कम मीठी है। और अगर हम शाम की चाय देखें तो यह जीरो पॉइंट छः छः है और जो सबसे ज़्यादा है वो जीरो पॉइंट सात पाँच है, यानी राम की चाय जो है सबसे मीठी होगी। तो इसका जो अगले पेज पर हम आंसर लिख देते हैं, इन्होंने यही पूछा है कि आपको अधिक चाय मीठी, अधिक मीठी चाय पसंद है तो आप किस कंटीन पर जाएंगे? तो हम राम की कंटीन पर जाएंगे। तो आगे लिखा हुआ है सबसे कम मीठी चाय वह कौन बनाता है? तो हमने देखा कि सबसे मीठी जो, जो कम मीठ कम मीठी चाय है वो कमल, यानी उसमें जिसमें आधा चम्मच था जीरो पॉइंट पाँच जीरो था, वो कमल सबसे कम मीठी बनाता है। एक जैसे स्वाद की चाय एक से अधिक कंटीन से मिल सकती है, तो सभी का टेस्ट जो है मीठे का वो अलग अलग है, तो हम यहाँ पर नहीं लिख देंगे। तो अब अगला जो है, आपने अपने उत्तर कैसे पता किए, कारण सहित लिखो। तो यह ज्ञात करने के लिए कौन सी कंटीन की चाय कितनी मीठी है, हमने जैसे ऊपर पहले सारणी में आपको मैंने दिखाया, एक कप में चीनी की मात्रा ज्ञात की। जैसे ये यहाँ पर हमने सब में एक एक कप में चीनी की मात्रा, ये यहाँ पर ये जो मैंने किया है ये एक एक कप में चीनी की मात्रा ज्ञात की। इस तरह एक एक कप में चीनी की मात्रा ज्ञात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो मेरे चैनल पर नए हैं उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और आपने इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करना है अपने दोस्तों मित्रों में, आपने वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना है। Thank you very much.